हेलो स्टूडेंट एंड पेरेंट्स, तो यार आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। अच्छी इसलिए होने वाली है, अगर आपको अभी तक राउंड वन की UP Ayush की काउंसलिंग में आपको प्राइवेट बीएमएस कॉलेज नहीं मिला है तो आप राउंड टू की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करके आप एक अच्छा सा कॉलेज पा सकते हैं। राउंड टू की काउंसलिंग का शेड्यूल वायरल हो रहा है, न्यूज़पेपर में भी निकला हुआ है, साइट पर क्लिप दिख रही होगी। कौन कौन एलिजिबल है और पूरा का पूरा शेड्यूल मैंने ब्रीफ किया हुआ है, अच्छे से समझाएंगे अभी, और अच्छे कॉलेजेस कौन सी है उस पर भी बात होगी। नंबर डिस्क्रिप्शन पर है, अगर अभी तक अलॉटमेंट नहीं मिला है, कैसे Choice Filling करनी है, कैसे रजिस्ट्रेशन करने हैं, इंस्टॉलमेंट वाले कॉलेजेस कौन कौन से हैं, तो टीम को रीच आउट करो, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का। इसमें उन स्टूडेंट्स को रजिस्ट्रेशन करना है जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया था, राउंड वन की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया था, पहला पॉइंट। दूसरा, ऐसे छात्र जिनकी सिक्योरिटी अमाउंट फॉरफिट हो गई है तो उनको दोबारा से पचास हजार पे करने पड़ेंगे, ठीक है, जिन्होंने नोडल सेंटर रिपोर्ट किया था बट वो कॉलेज नहीं गए, है ना। इस पे भी एक छोटा सा कंफ्यूजन है, इस पे भी ब्रीफ कर देता हूं। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि भाई हम सिर्फ नोडल सेंटर रिपोर्ट कर जाएं और हमारी सीट फाइनल होगी। तो भाई कॉलेज की जो सीट होती है वो फाइनल नहीं होती है। तब कब तक? जब तक आप नोडल सेंटर पर रिपोर्ट नहीं करोगे। रिपोर्ट करने के बाद आप प्रोसेस आगे मूव कर जाता है, फिर आपको एक फिजिकल रिपोर्टिंग करनी होती है कॉलेज में, फिजिकल रिपोर्टिंग एट कॉलेज, जो भी आपका अलॉटेड इंस्टीट्यूट होगा वहां पर किसके साथ जाएंगे, पूरी ट्यूशन फीस के साथ जाएंगे प्लस ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ जाएंगे। तो वहां पर भी डॉक्यूमेंट्स पूरा सबमिशन होता है, वेरिफिकेशन होता है, पूरी फॉर्मेलिटीज होती है और देन आपकी फीस सबमिट होती है। फिर आपकी इस रिपोर्टिंग, इस प्रोसेस और इस प्रोसेस के बाद वो एक कॉलेज डैशबोर्ड होता है उनके पास में, उसमें वो लिख देते हैं कि भाई रिपोर्टेड, बच्चा रिपोर्ट कर गया, तो वो सीट आपकी दिखाती है। अगर वो नॉन रिपोर्टेड कर देंगे तो वो फिर नहीं दिखाएगी, वो सीट हट जाएगी। समझ गए? इसलिए ऐसा मत सोचना कि हम नोडल सेंटर से रिपोर्ट कर गए तो हमारी सीट मिल गई है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको अभी तक सीट नहीं मिली है। तो भाई पहला स्टेप है रजिस्ट्रेशन करना। तो रजिस्ट्रेशन जो बच्चे पहली बार पार्टिसिपेट करेंगे उनको करना रहेगा। सिक्सटीन 16 अक्टूबर से लेके 18 अक्टूबर के बीच में रजिस्ट्रेशन करना रहेगा as per the given time schedule. और रजिस्ट्रेशन के बाद आप सिक्योरिटी अमाउंट पे करेंगे 18 अक्टूबर को शाम पाँच चार बजे तक कर सकते हैं आप। अगर आपने राउंड वन में पार्टिसिपेट किया था और आपको अलॉटमेंट नहीं मिली है तो सिंपली आप राउंड टू में पार्टिसिपेट करोगे और आपको उसमें कुछ नहीं करना होगा, सीधा आप Choice Filling करेंगे। अगर रीसफल भी करना चाह रहे हैं, पहले में मिल भी गया था, उस केस में भी अगर Choice Filling करेंगे तो Choice Filling करनी ही पड़ेगी। ऐसा मत सोचना कि पुरानी वाली चॉइस कंसीडर हो जाएगी। और online document verification, online document verification 18 को शाम 5 बजे तक रहेगा। स्टेट मेरिट लिस्ट रिलीज हो जाएगी 19 को आफ्टरनून में। ओके, मेरिट लिस्ट आ गई। अब मेरिट लिस्ट में ये पता चल जाएगा किसने सिक्योरिटी अमाउंट पे किया है, क्या किया है, तो उससे Choice Filling एक्टिव हो जाएगी। Choice Filling कब से होगी? 19 से 21 के बीच में 11 बजे तक रहेगी। सीट अलॉटमेंट ये 21 को 3 बजे तक दे देंगे, जिसमें अलॉटमेंट लिस्ट आउट हो जाएगी। उससे ये पता चल जाएगा कि भाई किसको कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है Choice Filling का, वो ये वाला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसा मत करना कि कोई कॉलेज आपने सिर्फ एक ही फिल किया हुआ है। मैं आपको ऐसे चार पांच कॉलेज बता दूंगा जिसमें आपको फिल कर सकते हो, उसके अकॉर्डिंग आपको अलॉटमेंट मिल जाएगी। अभी बताऊंगा आगे वीडियो में। और नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग twenty second and twenty third को शाम पांच बजे, पांच बजे तक रहेगी। दो दिन तक नोडल सेंटर पर रिपोर्टिंग है। अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा और आगे। अब यहां पर जैसे आपने round two participation eligibility site पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा स्क्रीनशॉट, कौन सा कौन कौन सा बच्चा एलिजिबल है, कौन सा एलिजिबल नहीं है, ठीक है। उसके बाद में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये है आपकी ऑफिशियल वेबसाइट। इस पर अभी तक ये वाला जो शेड्यूल समझाया वो अपडेट नहीं हुआ है राउंड टू का, it will be update soon, है ना। और Choice Filling मैंडेटरी होता है लॉक करना, बहुत सारे लोग अनलॉक करके छोड़ देते हैं। अब यहां पर एक जो पार्ट दे रखा है सिलेक्ट फाइव कॉलेजेस, तो भाई Choice Filling में कौन से पांच कॉलेज अगर कोई मेरे से पूछे तो मैं उसको बताऊंगा। पहले नंबर पर कॉलेज आ जाता है महाराणा प्रताप आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज कानपुर। इनके दो कैंपस हैं, एक बिठूर में और एक मंधना में। दोनों में भरपूर सीटें खाली हैं, कोई भी रैंक होगी तब भी आपको मिल जाएगा। बट यहाँ की जो फीस है भैया तीन लाख रुपए पर ईयर लेते हैं, ठीक है। इनका कहना है कि आयुर्वेदा ये अलग स्तर पर प्रोवाइड करेंगे, बहुत बढ़िया वाला, जो कि यूपी के अंदर नहीं पाया जाता है। और मंगलायतन यूनिवर्सिटी अलीगढ़, इनकी भी परमिशन आ चुकी है, जिसमें से इनकी फीस है दो लाख चार हजार छह सौ रुपए।
ठीक है। और फर्स्ट ईयर में सारे चार्जेस मिला के दो लाख पैंसठ हजार रुपए आपको यहाँ पर जमा करने रहते हैं। ट्यूशन फीस इतनी है, यूनिवर्सिटी में सबसे कम फीस इसकी है। आप संस्कृति ले लोगे तीन साठ है बाजू में, यहाँ पर आपका कम में हो जाएगा, है ना। एसकेएस यूनिवर्सिटी मथुरा उसके कंपेरिजन में भी कम है। तो एक अच्छा कैंपस है, कैंपस टूर आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप देख भी सकते हैं। एक स्टूडेंट इंटरेक्शन वाली वीडियो बनाई है, आप उसको जरूर देखिएगा। थर्ड नंबर पर कॉलेज आ जाता है डब्ल्यूटीएम अमरोहा। अगर आप दिल्ली एनसीआर के पास से हो तो आपको अमरोहा वहां से पास पड़ेगा, because जीएस हापुड़ फुल हो चुका है, दिव्य ज्योति फुल है, ईशान फुल हो चुका है, प्रकाश इंस्टीट्यूट बुलंदशहर फुल हो चुका है। तो you have a single option WTM Amroha का। दो लाख चार हजार छह सौ फीस है। भैया इस कॉलेज में आप आराम से मेरे ट्रस्ट के बिहाफ पर जा सकते हो। उम्मीद रखना बहुत अच्छी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन यहां पर दिलाऊंगा। कॉलेज I know की स्थिति उतनी बेहतर नहीं थी, बट अब उस पर इंप्रूवमेंट वर्क स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो यू कैन गो फ्रीली, एकदम बढ़िया से पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप जा सकते हैं। फोर्थ नंबर पर कॉलेज आ जाता है आर के आजमगढ़। ये आजमगढ़ में है, कॉलेज काफी पुराना है, मतलब, अ, ये 60 इनटेक का है, जिसमें से 50% सीट्स इनकी फिल है, 50% ही वैकेंट है। फिफ्थ नंबर पर कॉलेज आ जाता है S K Mishra Anita Mishra Ayurvedic medical college Azamgarh, और इनकी फीस है दो लाख चार हजार छह सौ, ठीक है। और इनकी कुछ, अ, दो तीस के आसपास है, दो अट्ठाईस या दो तीस आर के आजमगढ़ का। तो ये फीस स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। और ये आप टॉप प्रेफरेंस में रख सकते हो। अगर आपको पूर्वांचल में चाहिए तो मैंने इससे पहले वीडियो में बनाया था कि भाई उधर पूर्वांचल के अगर कॉलेज फिल हो गए हैं कि कौन-कौन से ऑप्शन बन रहे हैं, तो वो हो गया। अगर आप पूरे यूपी के बेसिस पर देख रहे हो तो उस बेसिस पर भी मैंने बता दिया। कानपुर एक, आ, एक, आ, यूपी का एक मिड सेंटर लगता है, तो आप कहीं से भी मूव कर सकते हो। अच्छा शहर है और अपना ऑफिस भी यहीं पर है, तो कभी कोई दिक्कत समस्या हो तो आ भी सकते हो। वीडियो आज के यहीं तक, और इसी तरीके से वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी, किसी नया अपडेट डेटा रिसर्च के साथ में। तब तक के लिए लेते हैं अलविदा, बाय बाय।